नमस्कार मैं नवलकिषोर निरोथरपिष्ट로 नावी नले और कोड़ी की समस्या। यह बहुत बड़ी समस्या हैं और युवाओं में तो आजकल खाश की तोर से हैं। नावी नले और कोड़ी समस्या। यह पहले के जमाने अगर हम बात करें, तो ये बच्चों में उन्याली समस्या होती थी, कोड़ी की समस्या बच्चों में ही होती थी, आपको ध्यान होगा कि बच्पन में छोटे बच्चों की कोड़ी गिर जाती है और उसकी वज़े से वो ना तो दूद पीते हैं, ना ही खाना खाते हैं, दिन भर रोते रहते हैं, और पास की गाओं की एक डाई मा आकर उस कोड़ी को सेट करती हो और बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाता है इस समस्चा में अगर हम कोई भी टेस्ट कराते हैं हम अल्टरसाउंड करा दें, हम सीटी स्कैन करा दें, हम पेट का कुछ और टेस्ट करा दें आपके किसी भी टेस्ट में इस कोड़ी की समस्चा का डाईगनोज नहीं होता है नाभी की समस्चा भी जादतर बच्चों में ही होती थी नाभी खिसक गई है, नाभी इधर हो गई, नाभी उधर हो गई और एक नले की समस्चा जिए आज के जनरेशन की समस्चा है कि खाली पेट जब हम कोई वजन उठाने का काम कर लेते हैं या खाली पेट हम खेतों में काम कर लेते हैं या खाली पेट हम कोई कुष्टी लड़ लेते हैं या खाली पेट हम कुछ बहारी वजन उठा लेते हैं जिम में एक्सराइज कर लेते हैं उसकी वज़े से लगातार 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 काम करने से आपके नले पड़ जाते हैं और आपकी जानकारी के लिए मैं बताओं ये समस्चा कोई नई समस्चा नहीं है बहुत पुरानी समस्चा है लोगों को होती थी लेकिन बहुत कम होती थी लेकिन आज की समय में हमारा रहन सेन्द, हमारा खान पीनächst सब गरबर होता चले आ रहा है और अगर मैं बात करूँ हमारे खान पान की तो सुद्दता तो उसमें बहुत कम होती जा रही है जिसकी वजह से हमारा सरीर कमजोर और बहुत कमजोर होता जा रहा है हमारे सरी की इंटेर्नल ताकत खतम होती जा रही है हमारी मास पेशें कमजूर हो रही है हमारी हड्या कमजूर हो रही है क्रैम्स आ रहे हैं बाइटे हो रहे हैं नस्पे नस्प चड़ जा रही है हमारे क्रैम्स हमारी मसल्स पेन आ जाती है और उसकी वज़े से हमारे muscles में एठन आ जाती हैं ये सब समझे हैं हमारे muscles weakness की समझे हैं और हमारे गलत खान पान की वज़े से ही हमारी body का nature acidic होता चला जा रहा है acidic मतलब हमारे जो खाने की थाली है उसमें जतना खाना गैस पर पका हुए है जितना खाना गैस पर पका हुए हैं वो सब acidic हैं हम कितना raw material खा रहे हैं, हम कितना सलात खा रहे हैं हम कितना fruits खा रहे हैं, हम कितनी कच्छे सबजियां खा रहे हैं वो alkaline हैं तो आप देखेंगे कि आपके और मेरी थाली में 80% खाना acidic है और जब हम ACIDI खाना खाते हैं, सरीर पहले से कमजोर है तो उससे मास्पेशियां और लूज होती चली जाती है मास्पेशियां और खराब होती चली आती है और ऐसे समय पर ये नाभी, नले और कोडी की समस्थाएं अबरकर निकलकर आती है इसी वज़े से आज की यंग जनरेशन, आज की युवा जनरेशन सबसे ज़्यादा परिशान है तो नाभी, नले और कोडी से परिशान है कोडी आपके इस्टिनम बॉन के नीचे का हिस्सा है नाभी आपके सेंटर पॉइंट है और नाभी से नीचे इस दोनों साइट में हमारे नले का पॉइंट है यानि कि ये नले का पॉइंट है, ये नाभी का पॉइंट है, ये कोडी का पॉइंट है कोडी का दर्द आपको यहां महसूस होगा, कोडी की समझा है, यहां महसूस होगी कोड़ी आपको यहां समझ आएगी नाभी आपको यहां समझ आएगी नाभी बिलकुल पेट के बीचों बीच है और नाभी से दोनों साइट में यह नले हैं तो यह नले नाभी और कोड़ी यह आज की सबसे बड़ी समझा है डाइगनोज कर लें तो इसका समाधान हो सकता है आप इसको डाइगनोज कर लीजिए इसको समझ लीजिए और एक अच्छे नीरो थेरपिस से इसका इलाज कराईए इलाज आपके आसपास के दाई मा भी कर सकती है इलाज आपके आसपास के बुजरुग लोग भी कर सकते है लेकिन वो आपके बॉड़ी के नीचर को चेंज नहीं कर सकते है नीचर को चेंज करने में आपके खान पान का रॉल है नीचर को चेंज करने में आपकी बॉड़ी का acidic level down होना चाहिए, acid remove होना चाहिए, जिसके लिए एक नीरोथरपिस की आवज सकता पड़ती है, ना भी ठीक करना बड़ी बात नहीं है, नले ठीक करना बड़ी बात नहीं है, कोडे ठीक करना बड़ी बात नहीं है, उसे ठीक बनाई रखना बड़ी बात है, वो ठीक बनी रहे ये बड़ी बात है, उसके लिए निरो थरपिस किया वाज सकता है, और निरो थरपिस आपकी ब बतातों कि ना भी नले और कोडी होता कहां पर हैं, क्या समस्या होंगी, कहां दर्द होगा, कैसा दर्द होगा और मेरी कई सारी वीडियो में मैंने इनका समाधन बताया हैं, आने वाली वीडियो में मैं आपको समाधन बताऊंगा तो हमारे चैनल पर बने रहना आपकी जिम्मेदारी है, आपकी आवसकता है, कोगि इस चैनल पर ना केवल डायगनोज, उसका treatment भी आपको मिलने वाला है, आए देखते हैं कि ना भी नले और कोड़ी को कैसे चेक करेंगे, देखे पेशेंट को सबसे पहले सीधे लिटा दीज पेशेंट खाली पेट होना चीए, खाली पेट की परिवासा है कि आप अगर रात भर कुछ ना खाएं, यानकि रात के डिनर के बाद सुबह अगर ना भी चेक करेंगे, तो ये खाली पेट है, नहीं तो आप खाना खाने के चार से पांच गंटे बाद ना भी नले कोड़ी चेक करा सकते हैं, ना भी का पॉइंट ये है, सभी उंगलों को मिलाकर ना भी की धड़कन को सुनने का प्रियास करें, ना भी की धड़कन दुग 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 आपको यहाँ पर मैसूस होनी चीए, यहाँ पर धड़कन आपको मैसूस होना चीए, ना भी की धड़कन ना पर है तो नाबी आपके बिल्कुल ठीक है नाबी की धरकन नाबी पर नहीं है दाएं हैं बाएं हैं उपर हैं नीचे हैं यालेगी नाबी अपनी दिखह से खिसक चुकी है اور उसके बाद आपको बहुत सारी अन्यक58 और एक समझाय आ सकती है इसे प्रकार आपकी STANUM BUN है STANUM BUN के नीचे जैसे ही STANUM BUN खتم होती है इस पार्ट को आप PRESS करिए यहाँ आपको अगर exhausted है भारीपन है दवाने पर मीठा मीठा सा सा दर्द है इस हISSA में दर्द है इस हिस्से में दर्द है तो यह कोडी का दर्द है यह कोडी का दर्द आपको परेशान कर सकता है कोडी में दर्द हो सकता है छाती में जलन हो सकती है छाती में दर्द हो सकता है खाने में तकलीफ हो सकती है निगलने में तकलीफ हो सकती है यह कोडी की समस्या है नाभी से नीच चोड़ रहें और इस तरफ और इस तरफ अगर हम देखें ये पेल्विक बॉन है ये दौनों तरफ पेल्विक बॉन है इस पेल्विक बॉन के साथ में अगर हम चेक करें तो ये हिस्सा नलों का हिस्सा है और यहां एकदम गाटें पड़ी हुई है टाइट हो रखा है तो इस वज़े से हमारे को डायग्णोज में भी तकलीफ होती है, तो सही डायग्णोज सही तरीके से करने पर आपकी बीमारी का समधान हो सकता है और यह समझचा केवल यह सम सकता है, जिसको तकलीफ है या जो इस तकलीफ को दूर कर सकता है यानिकि एक नीरो थरपिस ना भी नले और कोड़ी को ठीक करना जानता है ना भी नले और कोड़ी को ठीक कर सकता है तो आप एक नीरो थरपिस से संपर करिए नीरो थरपिस से मिलिए और नीरो थरपिस से अपनी इन समस्याओं का समाधान करा सकते हैं आप हम का रिहावानी मिल जाएगी और आप हमारे साथ जुड़कर अपनी समस्यों का समधन करा सकते हैं इस तरीकी की वीडियो अगर आपको पसंद है इस तरीकी की वीडियो आप देखना चाते हैं तो हमारे चैनल को सब्क्राइब कर लिजिए बैल बटन जुरूल रवाएए और इ